हेलो एवरीवन वन्स अगेइन वेल्कम बेक टू आवर यूटूब चेनल नर्सिंग नोट्स और आज की क्लास के अंदर हम डिसकस करने वाले हैं बेलेंस डाइट के बारे में यह टोपीक है नूट्रेशन जो सब्जेक्ट है उससे रिगार्डिंग जी एनेम नर्सिंग इंपोर्टेंट टोपीक है इससे रिगार्डिंग आपका 10 नंबर का कोशन्स बन सकता है बेलेंस डाइट से रिगार्डिंग इसके अंदर हम इसकी डेफिनेशन देखेंगे और इसके अंदर फैक्टर्स पड़ेंगे सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देखेंगे ठीक है इसकी डिफिनिशन क्या है यानि कि बेलेंस डाइट किसको कहेंगे जिसके अंदर राइट अमाउंट में नुट्रियंट्स एवलेबल हो वो भी कौन-कौन से कार्बोहेटरेट, प्रोटीन, फेट, विटामिन, मिनरल्स, रफेज एंद वोटर या फिर फाइवर भी कह सकते हैं तो यह जो एवलेबल है जो नुट्रियंट्स होंगे उससे मिलकर कम्प्लीटली क्या है बेलेंस डाइट बनेगी यह इसकी डेफिनेशन हो गई नेक्स्ट इसी के अंदर, अब बेलेंस डाइट प्रोट अल नेशेसरी नुट्रेंट्स फोर अवर ओल हेल्थ एजन लोंग लाइफ एटिंग बेलेंस डाइट रेदूस रिक्स फोर हार्ट डिजीज, केंशर, डाइबटिज, अनुट अधर हेल्थ प्रोब्लम्स यानि कि balance diet क्या करेगी एक necessary nutrients provide करेगी for healthy body के लिए जो prevent करेगा heart disease, cancer, or diabetes and other health problem है उसके against तो यह हो गई balance diet की definition easy definition है इससे regarding आपका 5 नमर का questions बन सकता है खाली definition से regarding next अब इसके अंदर देखेंगे the factors that contribute to a balanced diet are यानि कि balance diet में कौन से factor contribute करते हैं the first one protein, second one fat, third one carbohydrate, vitamins, minerals, water and fibers इन factors से contribute होके एक balance यानि कि diet बनती है यानि कि एक balance diet बनती है तो हम इनके बारे में पढ़ेंगे सबसे पहले देखेंगे protein के बारे में protein is a key factor in creating a balance protein का एक key factor होता है balance diet का ठीके next proteins are the building block of life necessary fraud, development, repair and maintenance of our body cell यानि कि protein एक building block की तरह काम करता है जो body cell के लिए maintenance, repair and development के लिए ज़रूरी होता है protein तो यह हो गया protein के बारे में next अब बात करेंगे carbohydrate के बारे में carbohydrate play an essential role in the balanced diet और body breaks down carbohydrate into glucose और blood sugar which is used to for energy यानि कि balanced diet के अंदर carbohydrate एक essential role play करेगा और body जो है breakdown करेगी carbohydrate को glucose के अंदर और blood sugar के अंदर जो कि energy के लिए use किये जा सकती है तो यह हो गया carbohydrate के बारे में second point next अब देखेंगे fat के बारे में they are necessary for the performance of important functions like absorption of a fat soluble vitamins A, D, E and K ठीक है fat का भी एक important function होता है जो कि एक absorption का काम करता है जैसे कि fat soluble जो होते vitamins A, D, E and K यह point हो गया fat के बारे में next vitamins vitamins are a class of organic nutrients that cannot be made by our body next one water water is not only a major element of balance diet but it is a essential for survival यानि कि जीवी द्रेने के लिए पानी की जरूरत होती है योग्या हमारा water next fiber human cannot digest dietary fibers यानि की human क्या है dietary जो fibers होते है वो digest नहीं कर पता है it is an important constitute of a balanced diet और यह क्या है important constituent होता है balance diet का तो इस class के अंदर हमने पढ़ा balance diet की definition and balance diet में contribute होने वाले factors के बारे में जिसके अंदर आपका protein, fat, carbohydrate, vitamins, minerals and water आ गए उमीद करता हूँ आपको class अच्छी लगी हो यदि आप हमारे YouTube चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe करें यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो वीडियो को like करें और वीडियो को अपने classmate के साथ share ज़रूर करें Thank you